हेलो दोस्तों स्वागत आपका सुर्या फंडमेंटल स्टेडी में तो आज मैं आपको क्लास एट का एक्सरसाइज 8.1 कराने वाला हूं जिसका पहला कॉस्चेन है सबस्क्तों सबस्क्राइज आइए करते हैं सबस्क्राइजब करें देख सकते हैं कि ए फ्रिप्टिन तिवर्टिन तो यह हो गया हमारा अंसर लाएंट इसे हीए 15 किलोमीटर आवर तो 30 किलोमीटर आवर तो इसे अब हम ऐसे भी लिख सकते हैं यह 1 ताइम 20 यह 2 तक तो 1 रेसियो 2 हमारा अंसर होगा क्या होगा वगा 1 एसे बिट की और चलते हैं तो सिकेंट वीट हमारा क्या है 5m to 10 km तो आप जानते हैं कि रिस्यू निकारने के लिए हमें यूनिट को सेम रखना पड़ता है तो यहां पर 10 km है और 5m तो मैं 10 km को में में कनवर्ट करते हूँ तो 1 km हम जानते है 1 km is equal to 1000 m समझ में आया है 1 km to 1000 m हो जाएगा equal और फिंग 10 km is equal to क्या हो जाएगा हमारा 1000 into 10 m ना यह होगा ना हम जब इसे into कर देंगी तो हमारा answer कितना आएगा 10 km is equal to once कितना meter कितना meter 10,000 m होगा answer तो अब ही होगा 10,000 m तो हम ratio निखाएगे ratio हमारा क्या होगा 5 ratio हमारा ratio इसे हम कट भी कर सकते हैं हमारा ratio यह हुआ अब इसको क्या हो जाएगा यह one times यह two times और यह सारे चीज़ों है समय 5 के टेबल में ही one ratio 2000 यह हुआ हमारा answer one ratio 2000 हुआ हमारा answer अब 3rd bit की और चलते हैं 50 तैसे टू रूपीज 5 तो रूपीज 5 तो यूनिट तो सेम नहीं है यह पैसे में और यह रूपीज में तो हम जानते हैं कि one rupees हमारा one rupees इसको कितना होता है 100 पैसा ना अंडेट पैसा ऐसे लिख गता हूं तो five rupees हमारा कितना हो जाएगा five rupees इसको हमारा 500 पैसा क्या 500 पैसा होगा इसका five rupees का तो हमारा ratio इसको क्या हो जाएगा ratio इसको कितना हो जाएगा 50 50 ratio five hundred होगा हमारा ratio एक कट भी हो जाएगा one time यह और यह कितनी time यह 500 होगा sorry यह 10 times ना इसको क्या हमारा जाएगा one ratio 10 होगा हमारा answer one ratio 10 हमारा answer होगा thank you and have a nice day video अच्छा लगा तो like कर दिजेगा और चैनल को subscribe कर दिजे thank you